REITs stocks in India या REITs companies in India. India में कौन कौन सी REITs हैं, उनके किस तरह के इन्वेस्टमेंट हैं, क्या उनके साइजेस हैं, उनमें जो स्पॉन्सर कंपनी है उसका कितना परसेंट हिस्सा है, ये सारी बातें हम करेंगे। और अगर आपको ये खरीदना है तो वो भी आप कैसे खरीद सकते हैं ये भी हम देखेंगे। तो आइए मैं आपको अपनी स्क्रीन पे लेके आता हूँ। तो ये आप देख रहे हैं ये धन का इंटरफेस है। अगर आपको भी धन में अकाउंट ओपन करना है तो लिंक आपको नीचे मिल जाएगा। तो हमारे India में इस समय चार REITs कंपनी है। पहली है एम्बेसी ऑफिस पार्क्स, दूसरी है ब्रुकफील्ड इंडिया, तीसरी है माइंड स्पेस बिजनेस पार्क्स और चौथी है नेक्सस सेलेक्ट ट्रस्ट। ब्रुकफील्ड इसमें सबसे पुरानी है और नेक्सस सेलेक्ट ट्रस्ट जो है वो I think मई 2023 में जो है लॉन्च हुई थी। इसमें से नीचे वाली तीन जो है एम्बेसी, ब्रुकफील्ड और माइंड स्पेस, ये तीनों जो है ये बड़े-बड़े कमर्शियल ऑफिसेज में इन्वेस्ट करती हैं। तो जो कमर्शियल प्रॉपर्टीज़, जो बड़े ऑफिसेज होते हैं, बिजनेस पार्क्स जिन्हें हम बोलते हैं, लाख लाख, दो दो लाख, तीन तीन लाख स्क्वायर फीट वाले एरिया वाले जो बड़े बड़े बिजनेस पार्क हैं, उनमें ये इन्वेस्ट करती है। इन्वेस्ट करना मतलब उनको खरीदती है और उनकी जो रेंटल इनकम है वो यूनिट होल्डर्स को क्वार्टरली लेवल पे पास होती है। ठीक है, तो, तो ये जो है तीनों बिजनेसेस ऑफिसेज में इन्वेस्ट करती है। और चौथी जो है वो है नेक्सस सेलेक्ट ट्रस्ट। ये जो है ये नॉर्मली कमर्शियल प्रॉपर्टीज में इन्वेस्ट करती है, जैसे कि बड़े-बड़े शोरूम्स या बड़े-बड़े मॉल्स जो हैं ये उनमें इन्वेस्ट करती है। मतलब मोस्टली ज़्यादातर इनका हिस्सा जो है इन्वेस्टमेंट उनमें है, थोड़ा बहुत इनका इन्वेस्टमेंट जो है वो ऑफिसेज वगैरह में है, बट मेजरली जो कमर्शियल प्रॉपर्टीज़ में इन्वेस्टमेंट अगर आपको करना है, जैसे मॉल्स वगैरह में या बड़े-बड़े शोरूम्स में, जैसे जैसे एप्पल का शोरूम जो है वो जो स्पेस है वो रेंट दिया हुआ है नेक्सस ने ही। तो ऐसे ही बहुत सारे मुंबई पूना में बड़े-बड़े मॉल जो हैं उनमें आपको नेक्सस का नाम दिखाई देता होगा, तो वो यही नेक्सस सेलेक्ट ट्रस्ट है, वो उसी का ही खरीदे हुए हैं। तो ये खरीद लेती है उनको और फिर सारा जो रेंट आता है उसका 90% हिस्सा, अकॉर्डिंग टू सेबी 90% हिस्सा जो है वो यूनिट होल्डर्स को पास ऑन करना होता है। ठीक है, तो मैंने इनमें से तीन में मैंने इन्वेस्ट किया हुआ है, आपको मैं स्क्रीन पे दिखाता हूँ। तो देखिए यहाँ पे अगर हम आएंगे तो आप देखेंगे कि मैंने एक ये ब्रुकफील्ड इंडिया में कुछ इन्वेस्टमेंट किया हुआ है, एक एम्बेसी ऑफिस पार्क्स में इन्वेस्टमेंट किया हुआ है और रिसेंटली मेरा इन्वेस्टमेंट नेक्सस सेलेक्ट ट्रस्ट में भी मैंने कुछ इन्वेस्टमेंट किया हुआ है। तो इन्वेस्टमेंट यहाँ है, इनको एक्चुअली अगर मैं यहाँ पे आपको दिखाऊं तो ये अलग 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 डेट्स के मेरे अलग अलग इन्वेस्टमेंट हैं और टोटल अमाउंट मैंने जो इन्वेस्ट किया हुआ है वो आपके सामने है, ये 467। तो मैंने चार लाख सड़सठ हज़ार रुपये इनमें डाला हुआ है। अब ये चार कंपनीज में से मैंने तीन में इन्वेस्ट किया है, एक में नहीं किया है। वो क्यों नहीं किया है वो, वो एक मतलब अलग रीज़न है, उसमें मुझे अभी करना है। लेकिन ये चार कंपनियां हैं हमारे मार्केट में। अब इनके चारों की हम स्पेसिफिकेशन की बात कर लेते हैं, तो आपकी स्क्रीन पे चारों का डाटा आएगा, थोड़ा ध्यान से जो है पढ़िएगा। सबसे पहले बात करते हैं एम्बेसी रीट की। ये इसकी हमारे एक्सचेंज में लिस्टिंग हुई थी 1 अप्रैल 2019 को और ये ऑफिसेज में इन्वेस्ट करती है, जैसा मैंने आपको बताया। इसकी मार्केट कैप लगभग छत्तीस हज़ार करोड़ के आसपास है और ग्रॉस एसेट वैल्यू जो है वो लगभग 53,000 करोड़ के आसपास है। इसका प्रेजेंस चार शहरों में है और ये 45.4 मिलियन स्क्वायर फीट का एरिया इनके पोर्टफोलियो में है और इसमें जो स्पॉन्सर है वो है एक एम्बेसी ग्रुप और एक है ब्लैकस्टोन। उनका आठ परसेंट हिस्सा जो है वो इस REITs में लगा हुआ है। अब बात करते हैं दूसरे REITs की जो है माइंड स्पेस रीट। ये हमारे एक्सचेंज में लिस्ट हुआ था 2020 में, 7 अगस्त 2020। ये भी जैसा मैंने आपको बताया ये ऑफिसेज में इन्वेस्ट करता है। इसकी लेटेस्ट मार्केट कैप जो है वो 20,000 करोड़ के आसपास है और इसकी ग्रॉस एसेट वैल्यू जो है वो लगभग 29,000 करोड़ या 29 करोड़ के आसपास है। इसका प्रेजेंस भी चार शहरों में है और इसके पोर्टफोलियो में लगभग 33.1 मिलियन स्क्वायर फीट का एरिया जो है वो इसके अंडर आता है। और इसके स्पॉन्सर जो हैं वो के रहेजा है, अगर आपने नाम सुना हो, ये मुंबई के हैं के रहेजा, और उनकी ओनरशिप इसमें जो है वो 63% है, काफ़ी बड़ी ओनरशिप है उनकी। तो ये है mind space REIT. Next REIT जो है वो है ब्रुकफील्ड इंडिया। ये लिस्ट हुआ था 16 फरवरी 2021 को। ये भी ऑफिस में इन्वेस्ट करता है। इसका मार्केट कैपिटलाइजेशन लगभग 11,000 करोड़ का है और टोटल इसकी ग्रॉस एसेट वैल्यू जीएवी जिसे हम बोलते हैं वो लगभग 28,500 करोड़ के आसपास है। ये भी चार शहरों में प्रेजेंट है और इसका पोर्टफोलियो 25.4 मिलियन स्क्वायर फीट का है और इसका स्पॉन्सर जो है ये वर्ल्ड में एक बहुत बड़ी REITs की कंपनी है जिसका नाम है ब्रुकफील्ड, वो इसका स्पॉन्सर है और उसका 44% ओनरशिप है ब्रुकफील्ड इंडिया REITs में। चौथा और आखिरी हमारा जो रीट है वो है नेक्सस सेलेक्ट ट्रस्ट। जैसा मैंने बताया ये अभी इसको लिस्ट हुए को लगभग एक साल ही हुआ है। ये 19 मई 2023 को हमारे एक्सचेंजेस में लिस्ट हुआ था और ये इन्वेस्ट करता है रिटेल में, रिटेल मॉल्स में, रिटेल शोरूम में। इसका मार्केट कैप लगभग 19,000 करोड़ के आसपास है और ग्रॉस एसेट वैल्यू इसकी लगभग 24,400 करोड़ के आसपास है। इसकी जो प्रॉपर्टीज़ हैं वो 14 शहरों में है और इसका पोर्टफोलियो जो है वो लगभग 11.2 मिलियन स्क्वायर फीट का है और इसका जो स्पॉन्सर है वो वर्ल्ड की one of the biggest equity investment company है ब्लैकस्टोन। आपने नाम सुना हो तो ये शायद रिलायंस के साथ जो है वो किसी के टाइप में इंडिया में आ रही है। तो ये ऑलरेडी जो है वो नेक्सस ट्रस्ट में ब्लैकस्टोन का जो है वो वो स्पॉन्सर ओनरशिप है और ये स्पॉन्सर ओनरशिप तियालीस परसेंट का है। तो ये हैं दोस्तों आपके लिए चार जो इंडिया में लिस्ट हुए हुए हैं। और अगर आपको खरीदना है तो सबसे पहले क्या था कि जब India में REITs आए थे तो आपको 200 यूनिट में खरीदना पड़ता था, लेकिन अभी आपको कोई भी रीट खरीदना हो तो आप एक यूनिट में खरीद सकते हैं। जैसे देखिए, अगर मैं बाय पे क्लिक करता हूँ तो पहले हमको कम से कम 200 यूनिट खरीदने पड़ते थे मिनिमम, मतलब सेबी की रिक्वायरमेंट थी, तो आपका इन्वेस्टमेंट थोड़ा बड़ा हो जाता, जैसे छब्बीस हज़ार का भी इन्वेस्टमेंट है। अभी आप चाहें तो एक यूनिट से आप खरीद सकते हैं। ये पैसा आपका real estate में लगेगा, ना आपको कोई रजिस्ट्रेशन फीस देनी है, ना आपको कोई स्टैम्प ड्यूटी देनी है, ना आपको कोई एजेंट का फीस देना है। जो हमारे एक्सचेंजेस के थोड़े बहुत जो चार्जेस होते हैं पॉइंट वन परसेंट से पॉइंट टू परसेंट के बीच में, वही आपको लगते हैं। और आप देखिए एक सौ तैंतीस रुपये ग्यारह पैसे से आप real estate का इन्वेस्टमेंट शुरू कर सकते हैं इन चार कंपनीज में। जैसे माइंड स्पेस में आपको लगाना है तो तीन सौ इकतालीस रुपये अट्ठासी पैसे से आप शुरू कर सकते हैं। ब्रुकफील्ड में आपको लगाना है तो, तो दो सौ साठ रुपये के आसपास से आप शुरू कर सकते हैं। और एम्बेसी में आपको लगाना है तो लगभग साढ़े तीन सौ रुपये से आप इन्वेस्टमेंट शुरू कर सकते हैं। तो ये चार India के लिस्टेड REITs हैं और ये REITs जो हैं वो सेबी द्वारा मैनेज किए जाते हैं, कंट्रोल किए जाते हैं, तो इनमें कोई ज़्यादा गड़बड़ होने के चांस नहीं है। रिटर्न काफ़ी अच्छे दे रहे हैं, एटलीस्ट पास में अच्छे दिए हैं, फ्यूचर का कोई गारंटी नहीं है। तो आपको भी इन्वेस्ट करना हो तो आप भी ब्रोकर अकाउंट खोल सकते हैं, लिंक नीचे मिल जाएगा। Thank you very much, bye.